ते नमस्कार दोस्तों स्वागेता आप सुभी का एकोन और एक्साइटिंग वीडियो में आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप यूट्यूब बैग्राउंड में कैसे चला सकते हैं ओफीशली बिना कोई पैसे दिये हुए आप लोग को पता यूट्य निकाल ली है तुम लोग को पताने वाला हूँ आज इस वीडियो में कि आप लोग कैसे कर सकते हैं तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं तो guys सबसे पहले हम android पे देख लेते हैं कि background में music कैसे चलता है तो youtube अगर application आप लोग मेरी देखेंगे तो यहां पर मैं कोई भी वीडियो चला लेता हूँ और आप लोग को दिखा लेता हूँ कि मैं youtube premium पे नहीं हूँ अब मैने home screen पर आगया हो तो गाना नहीं बज़रा है क्योंकि अगर youtube premium होता तो picture in picture mode में video चलती रहती बट ऐसा अभी नहीं हो रहा है तो मतलब मैं clearly youtube premium का subscriber नहीं हूँ तो यहां पे आप लोगों को background में music चलाने के लिए youtube को chrome में खूलना पड़ेगा तो अपने web browser में जाईए वहां पे chrome पे जाईए और youtube.com पे जाईए इसके ब के बाल है कोई भी गाना सर्च कर लीजिये या कोई भी वीडियो सर्च कर लीजिये या कोई भी podcast सर्च कर लीजिये जो भी आप सुनना चाहते हैं तो सर्च करने के बाद उसको play कीजिए जैसे ही आप लोग play करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीकी का interface आएगा जैसा आपका गाना बजना स्टार्ट हो जाएका दुबारा जो आप Chrome पे सुन रहे थे YouTube के थूँ अब आप चाहे screen lock कर ले या screen off कर ले कोई दिक्कत ने होने वाली आपका जो YouTube music video है वो background में play होता रहेगा कितना interesting है easily आप सुन सकते हो कोई भी तो यह तो था Android site की बात अब कर लेत request desktop site पर करना है लेकिन यहाँ पर कोई तीन डॉट नहीं है दो ए आ रहे हैं इन पर क्लिक करना है और यहाँ पर request desktop site पर क्लिक करना है जैसे ही आपकी desktop website के format में आपका YouTube खुल जाएगा उसके बाद वही same procedure है जो हमने Android के साथ किया था यहाँ पर कोई भी अपने मन पसंद का गाना या फिर podcast select कर लीजिए मैं यहाँ पर NCS का ही same गाना चूज कर लेता हूं तो NCS पर यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा और अब आपका जो वीडियो है वो चलना start हो जाएगा desktop format में तो बस यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना है home screen पर जाना है swipe up करके नीचे की तरफ से तो जैसे ही आप home screen पर आएंगे तो home screen पर आजाते हैं एक बार swipe up कर लेते हैं तो home screen पर आने के बाद यहाँ पर भी जब आप notification sheet pull down करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को media controls दिख जाएंगे देख सकते हो safari media controls आ रहे हैं अब जैसे ही आप play के बटन पर जाएंगे आपका गाना बजना start ही जाएगा यह भी बहुत simple है बट iPhone में half a second या एक second delay रहता है जबकि Android में instant action होता है Android में जैसे आप play pause करेंगे तो instant रहता है iPhone में half a second delay होता है लेकिन iPhone में benefit यह है कि आप गाने को आगे पीछे भी कर सकते हो तो आपको seeking वाला जो option आता है वो भी दिख जाता ह आइफोन के मीडिया कंट्रोल में जो की Android के notification पैनल में हमें देखने को नहीं मिलता तो यह advantage आइफोन के साथ और half a second का delay है तो वो disadvantage आइफोन के साथ तो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी I hope Android और iOS दोनों cover कर दी है मैंने इसमें बहुत simple तरीका है अगर आप driving कर रहे है या फिर डीजे वीजे पे अपना फोन आपने connect कर रहा है या फिर किसी Bluetooth स्पीकर से आप गाने बचा रहे है तो आप उस टाइम पे नहीं चाहेंगे कि आपके फोन का यूट्यूब की स्क्रीन है वो भी दिख चलती रहे मतलब आपका डिस्प्ले भी ऑन राइस से दो गाट लिए चला सकते हो अपने Android फोन पर भी और अपने iPhone पर भी तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो और भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दो जी हां मैं आप लोगों के लिए amazing technology से related वीडियो रोज बनाता हूं तो नीचे red गलर का सब्सक्राइब पेटर लो कर दो दो यूऑ है यू कि मुक्राइब कर दो दो जार दो गपने को जाएक कर दो बनाता है यू बनाता है अश्याइब एंश्छी अज़गाएब तो बनाता है